नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel health tec पे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको Hungry Syrup के बारे में जानकारी देंगे। इस सिरप का क्या यूज है, इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, इसकी मार्केट प्राइस, कंपोजिशन, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको इसके बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं इसके मार्केट प्राइस के बारे में। तो इसकी मार्केट प्राइस एक सौ पच्चीस रुपये है और ये दो सौ एम एल की पैकिंग में आता है। कंपनी की बात करें तो इसको रेपलिन कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, आगे जानेंगे इसके फ़ायदे के बारे में। इससे पहले बता दें कि अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं Hungry Syrup ke fayde के बारे में कि इस सिरप का इस्तेमाल कहां-कहां पे किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस सिरप का इस्तेमाल भूख बढ़ाने के लिए किया जाता है। अगर किसी को भूख नहीं लग रही हो या भूख कम लग रही हो तो इस सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। इस सिरप को पीने से फ्रेंड्स भूख अच्छी तरह से लगती है और शरीर भी मोटा होता है, वज़न बढ़ता है। तो जिन लोगों को भूख कम लग रही हो या भूख न लग रही हो तो इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। यह सिरप आपको हर एक मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो इस कंपोजिशन का कोई दूसरा सिरप ले सकते हैं, बहुत से सिरप आते हैं। तो फ्रेंड्स, Hungry Syrup एक एंटीहिस्टामाइन दवा है। इसका प्रयोग ज़्यादा दिनों तक नहीं करना चाहिए, जितने दिन तक आपको डॉक्टर बोले हैं उतने दिन तक ही करना चाहिए और बच्चों में इसका इस्तेमाल बहुत ही कम करना चाहिए, दो या तीन दिन से ज़्यादा न करें। तो फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इस सिरप के डोज के बारे में कि इसको कैसे इस्तेमाल करना है। तो फ्रेंड्स, एक एडल्ट व्यक्ति इस सिरप को 10 एम एल सुबह और शाम खाना खाने के बाद ले सकते हैं या अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। और 10 साल के ऊपर बच्चे हैं तो उनको 5 एम एल सुबह और शाम खाना खाने के बाद दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में भी जान लेते हैं। इस सिरप के जो साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, कब्ज की समस्या, इसके अलावा चक्कर आना, आलस, नींद आना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके अलावा वज़न का बढ़ना भी एक साइड इफ़ेक्ट है। इसके अलावा भी कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि पेट में गैस बनना, आँखों में धुंधलापन या मुंह का सूखना, जी घबराना, सांस लेने में कठिनाई, त्वचा में खुजली होना या दाने निकलना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं। इसके अलावा भी अगर फ्रेंड्स अगर कोई साइड इफ़ेक्ट हो तो इसको बंद करके अपने डॉक्टर से संपर्क कर लें। और बात कर लेते हैं कुछ सावधानियों के बारे में।
तो फ्रेंड्स, इस सिरप को लेने के बाद आलस और नींद आती है, तो इस सिरप को लेने के बाद वाहन आज चलाने से बचें और कोई भारी भरकम काम करते हैं तो उसे न करें। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी hungry syrup के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।